जय हिंद दोस्तों, मैं Vivek Kumar Singh, Bihar police sub inspector. जैसे कि आप लोग जान रहे हैं, बिहार दरोगा प्री का रिजल्ट आ गया है। बहुत सारे हमारे दोस्त रिजल्ट चेक कर लिए हैं और रिजल्ट चेक करके बहुत सारे दोस्तों के पास खुशियाँ है और जो लोग चेक किए उनका रिजल्ट नहीं है वो काफ़ी निराश है। बहुत सारे दोस्तों का कमेंट आ रहा है कि सर मेरा इससे ज़्यादा कट ऑफ से ज़्यादा सही था लेकिन मेरा रिजल्ट नहीं हुआ। बहुत सारे बच्चों का कमेंट आ रहा है कि डेट ऑफ बर्थ ये क्या होता है, इससे क्या है। तो हम आप लोग को सारे बातें डिटेल्स में समझा देते हैं, आप लोग अंत तक वीडियो में बने रहे। तो हम सबसे पहले कट ऑफ की बात करते हैं। देखिए, आप लोगों के पास अभी जो भी आता है, जो बिहार दरोगा है, आपको आंसर की नहीं देता है, आंसर की नहीं देता, साथ साथ पेपर नहीं देता है। इसलिए आप लोग जो गिनते हैं एक दो नंबर उससे ऊपर नीचे हो सकता है। तो आप लोग ये ना समझिए, क्योंकि जो रिजल्ट दिया गया है एकदम फेयर दिया गया है, मतलब एकदम साफ सुथरे ढंग से, कट ऑफ भी ज़्यादा नहीं गया, आप लोग देख लिए हैं। अब रहा डेट ऑफ बर्थ का, तो डेट ऑफ बर्थ जितना दिया जाता है, देखिए वो न्यूनतम दिया जाता है। बहुत सारे दोस्त बोल रहे हैं कि उन्नीस सौ अंठावन डेट ऑफ बर्थ दिया गया है तो इसका मतलब क्या उन्नीस सौ अंठावन से ज़्यादा वाले को हमारा दो हज़ार एक है तो हमको नहीं लिया गया, ऐसा नहीं होता। हम बताते हैं, मान लीजिए जैसे जनरल का कट ऑफ कितना गया है, तो जनरल का कट ऑफ गया एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स जीरो, ठीक है, एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स जीरो। वहाँ डेट ऑफ बर्थ शायद हम भूल रहे हैं, लेकिन बता लें, मान लीजिए कि वहाँ डेट ऑफ बर्थ जो भी दिया गया हो, एक सिंपल हम बता देते हैं कि अंठानवे मान लीजिए दिया गया है, अंठानवे दिया गया तो देखिए वो कैसे निर्धारित होता है ये हम आपको बताते हैं। मान लीजिए वो न्यूनतम कट ऑफ उतना ही बच्चे को लेना था, ठीक है, उस जो कट ऑफ एक सौ उनतीस पॉइंट सिक्स जीरो, उसमें मान लीजिए कि आयोग के पास बीस बच्चे आ रहे थे, ठीक है, बीस बच्चे आ रहे थे, उसमें से मात्र दस बच्चे का सिलेक्शन करना था। तो आयोग किस तरीके से दस बच्चे को छाटता, दस बच्चे को लेता, तो इसके लिए डेट ऑफ बर्थ निर्धारित किया जाता है। डेट ऑफ बर्थ में मतलब ये होता है कि जो बीस व्यक्ति होंगे, दस को लेना है तो दस में सबसे ज़्यादा है जिनका होगा वो दस को ले लिया जाएगा। मान लीजिए कि उस बीस में उन्नीस सौ इक्यानवे से लेके दो हज़ार के बीच में हम एक सपोज डेट मानते हैं कि इसके बीच में प्रत्येक में दो दो बच्चे हैं, ठीक है, तो क्या होगा कि पंचानवे तक का ले लिया जाएगा, दो दो बच्चे को, दस बच्चे जहाँ तक होंगे ऊपर एज को, नीचे एज को नहीं, क्योंकि ज़्यादा एज वाले को किसी भी एग्जाम में छूट दिया जाता है, ठीक है, उनका सिलेक्शन हो। जैसे Biharpolice का कट ऑफ देखते होंगे बहुत एज मैच करता है, तो इसके लिए तो आप ये टेंशन ना लीजिए, ठीक, हम समझ रहे हैं रिजल्ट नहीं होता है तो ऐसी होता है, लेकिन देखिए थकना नहीं है, निराश कभी नहीं होना। बहुत बार ऐसा होता है रिजल्ट नहीं होता है, हमारा भी कितना बार नहीं हुआ, बहुत जगह हम तो ऐसे ऐसे मेंस में मेरिट से छटे हैं, मेरिट के साथ साथ समझिए चौबीस सौ छियालीस दरोगा में एक सौ पैंसठ नंबर होने के बाद भी हम फिजिकल देने नहीं गए थे, सोचिए क्या हमारे ऊपर गुजर रहा था। तो इससे कोई बात नहीं है, फिर से अपने तैयारी में लग जाना है। आप लोग देखे होंगे ना अभी ट्वेल्थ फेल जो मूवी चल रहा था, री स्टार्ट री स्टार्ट, फिर से अपना री स्टार्ट हो जाना है, ठीक है। तो जो लोग फेल किए वो लोग को थोड़ा निराशा होता है, हम समझ रहे हैं, बताना बहुत आसान होता है, लेकिन जिन पर गुजर रहा होगा काफ़ी मुश्किल होता है। बहुत सारे दोस्त होंगे जो चार पाँच बार से तैयारी कर रहे हैं, मतलब चार पाँच साल से नहीं हुआ, काफ़ी निराशा, घर का भी प्रेशर है, लेकिन कोई बात नहीं है, होता है ऐसे लाइफ में बहुत सारी चुनौतियाँ आती है, लेकिन उसको स्वीकार करिए, एक्सेप्ट करिए और अपने गलतियों को देखिए, पीछे आप लोग जो गलती किए उसको देखिए, उससे आगे बढ़िए, ठीक है। तो सब लोग अपना कट ऑफ देख लिए, रिजल्ट देख लिए, जिनका आया वो भी ठीक, जिनका नहीं आया वो भी ठीक, जिनका नहीं आया सीख लीजिए कि हम कहाँ गलती किए थे, ठीक है।
क्योंकि आजकल कंपटीशन बढ़ रहा है। मान रहा है कि कट ऑफ कम गया, लेकिन इसका मतलब नहीं कि आप कम पढ़िएगा तो हो जाएगा। आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देना होगा, ठीक है, तैयारी करने के लिए। तो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दीजिए और सिंपल जो बुक है वहीं पढ़िए। देखिए जो नए हैं, जो मेंस के लिए भी है चाहे पुराने, सबसे पहले लूसेंट तो आपको अच्छा से पढ़ लेना है, ठीक है। लूसेंट बुक को एकदम किसी भी हालत में आप लोग को एकदम पाँच छः बार पढ़ के एकदम याद कर लेना। अगर लूसेंट बहुत सारे दोस्त बहुत दिन से पढ़ रहे हैं, वो लूसेंट पूरा अच्छा से पढ़ लिए, तब वो दूसरा बुक जैसे किरण पब्लिकेशन का है, समान ज्ञान है, या और कोई भी बुक पढ़ सकते हैं, ठीक है। एन सी ई आर टी बहुत सारे दोस्त बोलते हैं एन सी ई आर टी वही लोग पढ़ेंगे जो अभी ग्रेजुएशन पास नहीं किए, उनके पास दो तीन साल टाइम है। अभी आपके पास एक साल टाइम है, छः महीना टाइम है, तो आप एन सी ई आर टी अभी ना पढ़े, अभी इस सब बुक को ख़त्म करें, ठीक है। ये हो गया। इसके साथ साथ अभी मेंस का भी जो लोग तैयारी कर रहे हैं लूसेंट पढ़ेंगे, उसके साथ साथ जो बताए थे वो, और एक आता है सार संग्रह महेश बर्नवाल सर का एन सी ई आर टी का, वो लोग आप लोग पढ़ ले। वो अभी हम जो टेलीग्राम पैड बैच चल रहा है वहाँ हम क्लियर करा रहे हैं, तो वहाँ आप लोगों के लिए अभी हम टेलीग्राम पर जो पैड बैच लाएंगे उसमें आपको सार संग्रह खत्म करवाएंगे, सार संग्रह के साथ साथ लूसेंट खत्म करवाएंगे, लूसेंट के साथ साथ ऑल बिहार एग्जाम जो किरण पब्लिकेशन का है, जिसमें जितने भी बिहार के एग्जाम है उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है वो करवा देंगे। उस अच्छा आप लोग अपने से भी करिएगा, उससे ये फायदा होगा कि बिहार में जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उसको आप लोग लगा लीजिएगा, तो बहुत आसानी से आप लोग पता चल जाएगा कि कैसा क्वेश्चन बिहार में पूछा जाता है, कैसा रहेगा, ठीक है। ये हो गया जीके जीएस के लिए। साइंस में आप लोग लूसेंट के और उसके साइंस से ही काम चला सकते हैं। जिनके पास ज़्यादा टाइम है, मतलब पढ़ने के लिए ज़्यादा टाइम दस बारह घंटा है, तो दृष्टि का क्विक रिवीजन जो साइंस है वो पढ़ सकते हैं। इसके साथ साथ सबसे अहम रोल है मेंस में मैथ और रीजनिंग का। संख्या तो मात्र बीस के करीब रहता है, लेकिन बीस में बीस भी लोग मार लेते हैं, जिनका कमज़ोर होता है दो तीन नंबर गलती करके आते हैं, उनका मेरिट नहीं बन पाता है। तो मैथ रीजनिंग कैसे ठीक करें, तो हम आपको बताते हैं। सबसे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर किसी भी जो आपके पास पब्लिकेशन वो ले लीजिए, नहीं तो किरण पब्लिकेशन का है जिसमें नया वाला भी जोड़ के दिया है तो वो ले लीजिए, वो लेके लगाइए। उसमें मैथ का एनालिसिस कर लीजिए। मैथ क्योंकि ज़्यादा हार्ड नहीं रहता, एकदम सिंपल वे में रहता है। रीजनिंग भी आप लोग प्रैक्टिस करिएगा तो हो जाएगा। तो इसके लिए सबसे पहले ये कर लीजिए, और नहीं तो एक आया है किरण पब्लिकेशन का ऑल बिहार एग्जाम, उसको ले लीजिए। उसको लेके चैप्टर वाइज सबसे पहले बना लीजिए। चैप्टर वाइज बना के उसको समझ लीजिए। जो लोग बहुत वीक है, अभी टाइम है आपके पास मेंस एग्जाम होने में कम से कम आपके पास पचास दिन के करीब टाइम है, ठीक है, चालीस पचास दिन आपके पास टाइम है। तो चालीस पचास दिन में करना क्या है कि पहले एनालिसिस कर लेना है किस किस चैप्टर से पूछा जाता है। वो चैप्टर अपना कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। नोट डाउन करने के बाद अगर आपको एकदम वो चैप्टर कुछ नहीं समझ आता है, यूट्यूब पर वो चैप्टर सर्च मारिए, उसका वीडियो देख लीजिए, एक नोट्स टाइप का बना लीजिए, ठीक है। तो उसको दो चार बार बनाइएगा, कन्फर्म हो जाएगा, ठीक है। मैथ रीजनिंग ऐसा ही करिए, प्रैक्टिस डेली डेली करना हो जाएगा। और सबसे पहले इसके लिए जरूरी है, क्योंकि बीस मैथ रीजनिंग इसके लिए प्रैक्टिस सेट जरूरी है। प्रैक्टिस सेट करिएगा तो इसके लिए बहुत बढ़िया आपका मैथ रीजनिंग हो जाएगा। साथ ही साथ आपका कहाँ कमी है वो भी नजर आएगा। प्रैक्टिस सेट किसी भी पब्लिकेशन का आप लोग लेकर लगा सकते हैं, जो मार्केट में अच्छा हो, नया हो, जैसे अभी मार्केट में कि-, किरण पब्लिकेशन वाला है तो वो लेकर लगा लीजिए। उसके साथ साथ अभी आने वाला भी है संग्राम सर का वो भी आप लोग जो अच्छा लगे आपको लेकर लगा ले सकते हैं, ठीक है। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि यहीं लगाइए, जो आपको अच्छा लगे लगाते रहना, लेकिन डेली एक एक सेट अभी लगाना है, ठीक है, मेंस के लिए ये लगाइए, यहाँ तो होगा। उसके बाद से अभी हम बता रहे हैं, अभी आपके पास है पैंतालीस दिन लगभग है, क्योंकि फरवरी अंत के फरवरी में तो हमको कम चांस है। अगर देखिए आयोग कुछ दिन मतलब दो चार दिन बाद से कंफर्म करेगा कब अथी करेगा, तो आप लोग क्या करिए कि जो भी सेट उट लगाइए वहाँ से इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आता है कॉपी में नोट डाउन करिए। कॉपी में नोट डाउन करने से ये होगा कि जब एग्जाम का अंतिम दस दिन बचेगा, एक हफ्ता बचेगा, तो उसमें वो इंपॉर्टेंट चीज़ें आप रिवीजन करिएगा तो आप लोग आराम से अपनी तैयारी में वहाँ जाके अपने एग्जाम में अपना बेस्ट दे सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग को निराश नहीं होना है, अपने तैयारी में लगे रहना है। और हम टेलीग्राम पर जल्द ही आप लोग के लिए एक नया ग्रुप बनाएंगे जिसमें मेंस के सभी विद्यार्थी होंगे और वहाँ अच्छा से हम आपका तैयारी करवा देंगे। तो आप लोग हमारे टेलीग्राम channel THEGOLDENBATCH join करें और हमारे वीडियो को अभी सब्सक्राइब कर ले और शेयर कर दे। बस यही कहना था। जय हिंद।